देखिए, वर्ग दस में विषय इतिहास में हम आज हिंद चीन राष्ट्रवादी आंदोलन के बारे में बात करेंगे। तो हिंद चीन राष्ट्रवादी आंदोलन से पहले हम हिंद चीन के बारे में परिचय लेंगे कि हिंद चीन क्या है। तो भारत के, अगर हम भारत की मैप अगर थोड़ा सा बात कर लें तो भारत की मैप से अगर देखें तो इस तरह से सपोज़ डेट ऐसे अगर है इंडिया का मैप तो इधर हम देख रहे हैं कि चाइना है। चाइना है, यहाँ म्यांमार है, इधर थाईलैंड है। और यहाँ पर एक दो सौ छोटा सा है लाओस और कंबोडिया, और इसके चारों तरफ़ से घेरे हुए एक ऐसा है, ये वियतनाम है। तो ये लाओस, कंबोडिया और वियतनाम तीन प्रांत को मिला करके हिंद चीन बनाया गया, हिंद चीन बना है। लाओस, कंबोडिया और वियतनाम, जिसको हम फिगर थोड़ा सा इस तरह से देख सकते हैं मैप को, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम इस तरह से घेरे हुए हैं। और इधर हम बात कर रहे हैं तो म्यांमार है और यह चीन है, इधर है सागर, इधर है सागर। तो हम थोड़ा सा इसके बारे में और जान लें कि इसका कितना क्षेत्रफल है, तो दो लाख अस्सी, दो पॉइंट आठ जीरो हम कह सकते हैं, या दो लाख अस्सी हज़ार वर्ग किलोमीटर में इसका एरिया है। किसका? हिंद चीन का। हिंद चीन का नाम क्यों हिंद चीन पड़ा, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। हिंद चीन का नाम इसलिए हिंद चीन पड़ा कि लाओस और कंबोडिया जो है उस पर संस्कृति जो थी प्रभाव वो भारत की थी। मतलब यहाँ के जो भारत के लोग जैसे रहते थे वैसे रहन सहन खान पान यहाँ पाया जाता था लम्बोस लाओस और कंबोडिया में, इसलिए इसका नाम हिंद पड़ गया। और वियतनाम जो था वहाँ पर उपनिवेश जो था वो चीन का था, मतलब चीन का शासन था, वहाँ प्रभाव चीन का था, इंडिया का शासन नहीं था, लेकिन यहाँ पर चीन का शासन था वियतनाम का, इसलिए यहाँ पर इसका नाम चीन पड़ गया। और तीनों प्रांत को मिला करके हिंद चीन नाम पड़ा। इस तरह से हिंद चीन में वियतनाम, लाओस और कंबोडिया आते हैं। तो थोड़ा सा बड़ा सा फिगर में हम देख लें और एक बार हम एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं कि हाँ इसका चौहद्दी किस तरह का है। तो चौहद्दी की अगर बात कर लें तो नॉर्थ में, नॉर्थ मतलब ऊपर, उत्तर की ओर हम देखें तो म्यांमार है और चाइना है, तो हमने इस, इसीलिए लिखा है म्यांमार और चीन। पूरब इधर होता है मैप में, तो पूरब में देख रहे हैं कि सागर है, तो जैसे हिंद महासागर का नाम कैसे पड़ा है उसी तरह से यहाँ भी नाम इसका पड़ा है। इसको हम कहते हैं, हैं दक्षिण चीन सागर, दक्षिण चीन सागर जो इधर फिगर में दिखाया गया है। या आप इन वर्ल्ड के मैप में देखें तो ये दक्षिण चीन सागर है। ठीक उसी तरह से दक्षिण में भी इसका दक्षिण चीन सागर है, मतलब पूरब में भी दक्षिण चीन सागर है और दक्षिण में भी इसका दक्षिण चीन सागर है, और पश्चिम क्षेत्र में थाईलैंड है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इसके चौहद्दी के बारे में बात हो गया, नाम कैसे पड़ा वो बात हो गया। अर्थात इसका हम परिचय ले लिए कि हिंद चीन का नाम इसलिए हिंद चीन पड़ा क्योंकि लाओस और कंबोडिया में हिंदुस्तान का प्रभाव था और वियतनाम में चीन का था, इसलिए इसका नाम इंडो चाइना या हिंद चीन पड़ गया। और इसकी चौहद्दी की बात हो गई कि उत्तर में म्यांमार और चीन है, दक्षिण में दक्षिण चीन सागर है, पूरब में दक्षिण चीन सागर है और पश्चिम में थाईलैंड है। आगे अब बढ़ते हैं कि हिंद चीन की शुरुआती इतिहास क्या है। तो पहले हम समझने की कोशिश करेंगे कंबोडिया से। कंबोडिया जो हम अभी इसमें हालांकि ज़्यादा वियतनाम के बारे में जानना है, लेकिन कंबोडिया के बारे में थोड़ा जानते हैं। चौथी शताब्दी में कंबोडिया में कुंभज राज्य का शासन था। बारहवीं शताब्दी में वहाँ सूर्यवर्मा द्वितीय ने कंबोडिया में अंकोर वाट, क्या बनाया, अंकोर वाट का एक मंदिर बनवाया था। और ये बहुत मंदिर विश्व प्रसिद्ध है और इसका ये जो मंदिर है वो विष्णु भगवान का मंदिर है। ये पूरी वर्ल्ड में हम कहें तो ये पूरा इसका नाम है और ये सबसे बड़ा मंदिर है, जिसको कौन बनाया था, सूर्यवर्मा द्वितीय ने बनवाया था। इसके बाद हम वियतनाम के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। वियतनाम क्या था और वियतनाम में किस तरह से, चूंकि इस चैप्टर में ज़्यादा वियतनाम के बारे में ही पढ़ना है, तो वियतनाम को देखने देखते हैं। तीसरी शताब्दी में चीन में चीन वंश, चीन देश का नाम है, वंश का नाम है, चीन वंश का शासन था और उस चीन वंश के शासक का नाम था सी हुआंग टी, सी हुआंग टी। इसने जो चीन का था उसने वियतनाम पर कब्जा कर लिया था। वियतनाम पर ऐसी स्थिति थी कि बार बार शासकों ने कब्जा किया, जब जब चीन शक्तिशाली हुआ वियतनाम पर कब्जा किया, जब कमजोर हो गया तो वियतनाम स्वतंत्र हो रहा था। इस तरह से हान वंश फिर आया। यह चीन वंश के बाद कौन आया, हान वंश, उसका शासक यूती था, उसने भी कब्जा किया वियतनाम पर। फिर कुछ दिन के बाद दूसरी शासन की बात आ गई तो मिंग वंश का शासन हुआ, जिसका शासक था युंगली, है ना। उसके बाद उन्नीसवीं शताब्दी में चीन का, का वंश एक था मंचू राजवंश, उसने वियतनाम पर कब्जा कर लिया। इसके बाद जब आज़ाद हुआ तो वियतनाम पर फिर फ्रांसीसियों ने कब्जा कर लिया और इसी फ्रांसीसियों के कब्जा के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो हम अगर ये पूर्व इतिहास पढ़ लिए, थोड़ा मध्य इतिहास को अब करंट वाला से जोड़ते हुए हम देखेंगे पॉइंट कि हिंद चीन पहुँचने वाला व्यापारी कौन था पहले, तो पुर्तगाली था, उसके बाद डच था, फिर इंग्लैंड था, तो फिर फ्रांसीसी था। आया फ्रांसीसी बाद में, लेकिन यही जम कर करके यहाँ पर शासन किया। हिंद चीन में रहने वाले फ्रांसीसी को कोलोन कहा जाता था। वियतनाम आज़ाद कब हुआ? 1945 ईस्वी में हुआ फ्रांसीसी से आज़ाद। वियतनाम दो भागों में वहाँ बट गया, उत्तरी वियतनाम और दक्षिण वियतनाम में, जिसके बारे में भी हम और आगे बात करेंगे। ये शॉर्ट में हम अभी बात कर रहे हैं, लेकिन इसी में डिटेल में बात करने वाले हैं। वियतनाम 1975 में उत्तरी वियतनाम और दक्षिण वियतनाम में फिर एक हो गया था, एक ही किरण हुआ। इस, ये जो तीन लाइनें हैं इसमें बहुत सी बातें हैं और यही पूरी बात हमें इस टेंथ क्लास में पढ़नी है। उत्तरी वियतनाम में किसका प्रभाव था, दक्षिणी वियतनाम में किसका प्रभाव था, कैसे फिर एकीकरण हुआ, इस पर हम विस्तार से बात करेंगे। आगे के पॉइंट हम और देखते हैं कि हिंद चीन में फ्रांसीसी उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद मतलब कि हिंद चीन में फ्रांसीसियों ने कैसे अपने उपनिवेश उसको बनाया, इसके बारे में हम जाने। उपनिवेश का मतलब होता है कि कोई शक्तिशाली राष्ट्र अपने से छोटे राष्ट्र पर क्या करता है, शासन करता है या व्यापार के उद्देश्य से, अपने लाभ के उद्देश्य से उसको अपने अंदर रखता है और वहाँ सारा लाभ के उद्देश्य से काम करता है। वियतनाम के क्षेत्र की बात कर लें पहले, उपनिवेशवाद से जाने से पहले कि कैसे कैसे क्षेत्र था, तो वियतनाम में तीन क्षेत्र थे, एक तोंकिन था, एक अन्नाम था, एक कोचिन चीन था।
तो हुआ क्या कि सबसे पहले अन्नाम में, है ना, सबसे पहले अन्नाम में पादरियों का आगमन हुआ। पादरी आए और यहाँ पर चूंकि पहले से दूसरे धर्म के लोग मानने वाले थे, बौद्ध धर्म और कन्फ्यूशियस धर्म के लोग मानने वाले थे, उनको उन, उसने अपने प्रभाव में लेना को चाहा कौन? पादरी लोग जो ईसाई धर्म को मानने वाले थे। लेकिन वहाँ के लोग ये ये चीज़ धीरे धीरे समझने लगे कि ये काम उल्टा हो रहा है, हमारे धर्म के विरुद्ध हो रहा है, तो इसलिए उन्होंने वहाँ पर जनता वहाँ का विद्रोह किया। इसलिए क्या हुआ कि फ्रांस के राजा नेपोलियन तृतीय ने अन्नाम में एक जहाजी बेड़ा भेजा अठारह सौ बासठ ईस्वी में, और इसलिए क्योंकि वहाँ के लोगों ने विद्रोह कर दिया था, तो अठारह सौ बासठ में जब भेजा तो वो जहाजी बेड़ा अपना सेना के साथ गया और अन्नाम पर अधिकार कर लिया। अन्नाम पर कहाँ किया अधिकार? अन्नाम पर, जो वियतनाम के ही क्षेत्र था, मिडिल में हम देख रहे हैं यहाँ। और जब अन्नाम में अधिकार कर लिया तो इसके डर से, अभी बात अभी किए थे कि वियतनाम के इधर लाओस और कंबोडिया है, तो ये सब दोनों तीनों मिल करके हिंद चीन है। तो इसको देख करके जो अन्नाम में जब कब्जा किया, इसको देख के अठारह सौ तिरसठ में फ्रांसीसी अधिकार को खुद ही कंबोडिया ने क्या किया, खुद ही क्या किया, कंबोडिया ने, ये वाला कंबोडिया ने अपना स्वीकार कर लिया अधिकार, उनका कहा कि चलिए हम अधीनता आपका स्वीकार करते हैं, किसका? फ्रांसीसी का। खुद से ही अठारह सौ तिरसठ में उसके अंदर हो गया वो कंबोडिया। आगे चल के अठारह सौ सड़सठ में कोचिन चीन पर भी, यहाँ कोचिन चीन है, कोचिन चीन पर भी अधिकार कर लिया कौन? फ्रांसीसी। और अठारह सौ तिहत्तर में तोकिन माने जो ऊपर था उस पर अधिकार भी कर लिया, कौन कर लिया? फ्रांसीसी। इस तरह से अठारह सौ सतासी में हम कहें तो वियतनाम और कंबोडिया का तो हो ही गया था, लाओस तीनों मिला करके पूरा अधिकार फ्रांसीसियों ने तीनों पर अठारह सौ सतासी में कर लिया था। इस तरह से उपनिवेशवाद की बढ़ावा हुआ। आगे हम अब देखते हैं फ्रांसीसी द्वारा हिंद चीन को उपनिवेश बनाने के क्या कारण थे। आप इसको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में भी लिखेंगे, लेकिन पॉइंट को समझ लेंगे तो आप बड़ा सा भी क्वेश्चन इसका आंसर लिख सकते हैं। क, आर्थिक कारण। आखिर फ्रांसीसी जैसे ब्रिटेन के लोग हमारे भारत को उपनिवेश बनाए तो कोई ना कोई लाभ के उद्देश्य से ही बनाए, वैसे ही फ्रांसीसियों ने क्या किया, हिंद चीन में भी लाभ के उद्देश्य से उपनिवेश बनाया। तो वही चीज़ हमको इस पॉइंट को समझना है कि क्यों बनवाया। तो आर्थिक कारण था कि कृषि, वहाँ एक मेकांग नदी बहती थी लाओस और कंबोडिया और वियतनाम के बीच से, और उसमें जब बाढ़ आती थी तो उससे जलोढ़ मट्टी फैलता था और उससे क्या होता था कि चारों तरफ जो खेती अच्छी होती थी। इसको देख करके कृषि के लाभ के चलते भी यहाँ के फ्रांसीसियों ने चाहा कि उपनिवेश बना लें। खनिज वहाँ बहुत पाए जाते थे, जैसे कोयला, टीन, जस्ता, टंगस्टन। इसको देख करके भी वो चाहे कि हम उपनिवेश बना लें। मेकांग एक डेल्टा था जिसकी भी बात किए हैं, वहाँ जलोढ़ मिट्टी की उपलब्धता थी और उपज की अच्छा क्षेत्र था, इसलिए इस पर भी कब्जा करने के उद्देश्य से, मतलब ये आर्थिक कारण में आ गया कि इसलिए उद्देश्य से उपनिवेश बनाना चाहते थे।
ख, हम बात करें तो असभ्य को सब बनाने के लिए। वो कहते थे कि हिंद चीन के लोग सभ्य नहीं हैं, वो लुटेरे हैं, वो पढ़े लिखे नहीं हैं, समझदार नहीं हैं। तो उन्होंने उन्होंने सोचा कि हम अपने ठेका लेते हैं आपको सुधारने का, ये बहाना बना करके भी उपनिवेश बनाना चाहा। व्यापारिक सुरक्षा, वो कहा कि अमीर लोगों के जो धन लूट लिए जाते हैं, व्यापारों को धन लूट लिए जाते हैं व्यापारियों का, तो हम उसको सुरक्षा देंगे, ऐसा कह के भी फ्रांसीसियों ने उपनिवेश बनाने का काम शुरू किया या करने में सफलता प्राप्त की। हिंद चीन में शिक्षा देने के लिए के लिए लोगों से कहा कि हम हिंद चीन में शिक्षा देंगे, वहाँ के लोग अशिक्षित हैं। और अंदर से उसने दिमाग लगाया कि हमें शिक्षा सीमित देनी है। जहाँ उन्होंने क्या किया, छोटे लोगों को, प्रारंभिक लोग बच्चे जो थे उनको वियतनामी भाषा में पढ़ाता था और बड़े को फ्रांसीसी भाषा में पढ़ाता था। और जो किताब चलाया उस किताब में वियतनाम की बुराई की बात रखी गई थी और अपनी फ्रांस की प्रशंसा की बात रखी गई थी। लेकिन वियतनामी शिक्षक ये चीज़ को उल्टा पढ़ाते थे, वो वियतनाम के बारे में ही अच्छा पढ़ाते थे, जिससे क्या हुआ कि लोगों में जो स्टूडेंट थे वहाँ के लोगों में ये अच्छा बात समझ में आया और फ़र्क दोनों के बात समझ में आई, तो इसलिए विद्रोह कर दिया 1926 में साइगोन में। उसको कहते हैं नेटिव गर्ल्स स्कूल विद्रोह। फ्रांसीसी ने 1907 में तोकिन में भी एक फ्री स्कूल की स्थापना किया, हालांकि यह स्कूल फ्री नहीं था।
कैसे आया? अभी आया था कुछ।
ठीक है, कोई बात
चालू कर देना।
चालू है।
चालू हाँ।
तो यहाँ पर बात आ रही है कि हिंद चीन में ये, ये फ्रांसीसियों ने एक 1907 में तोकिन फ्री स्कूल की स्थापना किया था। वो लेकिन नाम था इसका फ्री, लेकिन फ्री नहीं था, ये महंगा था। वहाँ हिंद चीन के लोगों को पढ़बे करते थे तो उसको क्या कर देता था, फेल कर देता था कि वो पास ना हो, पास हो जाएगा तो कुछ बड़ा आदमी बन जाएगा, डीएमएसपी बन जाएगा, मतलब उस अच्छा रंग के अधिकारी बन जाएगा, इसलिए उसको फेल कर देता था। तो कुछ विद्यार्थियों ने इसकी जानकारी जब इसको मिला तो आपस में मिल करके उन्होंने अनामी दल का संगठन किया, संगठित किया, अनामी दल का स्थापना किया और इसी यही अनामी दल आगे चल के अन्नाजी स्टूडेंट पत्रिका को प्रकाशित करने का काम किया। तो यहाँ तक हम बात को समझ में आ गया कि फ्रांसीसियों द्वारा कैसे उपनिवेश के बनाने का काम किया गया। आगे के पॉइंट हम एक और देखते हैं, हिंद चीन से अधिक से अधिक कमाई कैसे किया जाए, फ्रांसीसियों के द्वारा यह विचार किया गया। चूँकि अब तो उपनिवेश बना लिया, तो आखिर उपनिवेश बनाया तो फायदे के लिए बनाया, तो अब सोचा कि कैसे कमाएंगे भाई। तो वहाँ के अर्थशास्त्री एक है पॉल बर्नार्ड का नाम आता है, उसने कहा कि अगर हमें किसी चीज़ को ज़्यादा कमाना है, लूटना है, तो वहाँ की अर्थव्यवस्था को थोड़ा मजबूत करना पड़ेगा। लेकिन फ्रांसीसियों ने इस बात को नहीं मानी। हाँ, थोड़ा सीमित क्षेत्र में उनको पढ़ाई कराया, जो कि आगे हमने अभी चर्चा किया था, है ना। सीमित क्षेत्र में शिक्षा दी, अपने केवल लाभ के उद्देश्य से रेलवे ट्रैक बनवाए, बंदरगाह बनवाए और जो भी अपने फ़ायदे के लिए काम किया, लेकिन थोड़ा लगा कि विकास हो रहा है, ऐसा विकास नहीं था। लेकिन फ्रांसीसियों ने वहाँ बगान मालिकों और ज़मींदारों से एक तरफा अनुबंध किया। एक तरफा अनुबंध का मतलब होता है कि एक किसान मजदूर जो कमा रहे हैं उसके बारे में नहीं सोचा गया और केवल और केवल बगान मालिक और ज़मींदार से एक तरफा अनुबंध बना दिया गया कि आपको हम इतना देंगे, आप हमको कच्चा माल दीजिए, इसके अलावा ऐसा देंगे, और वो फायदे के उद्देश्य से वो अनुबंध बनाई गई और इसमें गरीब मजदूरों का कोई ध्यान नहीं रखा गया।
एक बार और इसको हम वीडियो को दिखाते हैं ताकि आप वीडियो को पॉज करके नोट्स को लिख सकते हैं, ताकि आप वीडियो को पॉज करके नोट्स को लिख सकते हैं। वीडियो काफ़ी थोड़ा लंबा हो गया है और इस वीडियो में हम चाहेंगे 12 से 13 मिनट में आप नोट्स को पॉज करके लिख लें और फिर आगे की क्लास वीडियो पार्ट टू में आएगा इसमें। हट जा, हट जा, हट जा। अब हम कुछ आंदोलन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। कुछ आंदोलन जो वहाँ हुआ था उसके बारे में जान लेते हैं थोड़ी सी वीडियो में, एक दो मिनट में। जैसे वियतनाम में हिंद चीन में दो धर्म हुए थे, बौद्ध धर्म और कन्फ्यूशियसवाद। कन्फ्यूशियसवाद जो चीन से था और बौद्ध धर्म जो आया था इंडिया से आया था। लेकिन फ्रांसीसी जो थे ईसाई धर्म को ज़बरदस्ती बदलने में लगे थे, एक लाख लोगों को ईसाई बना दिया था। इसलिए वहाँ के विद्वानों ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में एक विद्रोह किया और उसे स्कॉलर्स विद्रोह के नाम से जाना जाता है। और यह दो प्रांतों में हुआ था, हा तियन प्रांत और एक है न्यूगन प्रांत। हा तियन प्रांत और एक है न्यूगन प्रांत, इसमें हुआ था। एक और आंदोलन है जो प्रमुख आंदोलन परीक्षा में पूछा जाता है कि हुआ हुआ आंदोलन क्या है। तो हुआ हुआ आंदोलन के जो नेता था उसका प्रमुख का नाम था हुई इन हु फुसो, हुइन फूसो, हुइन फूसो। इसके नेतृत्व में 1930 में क्रांतिकारी धार्मिक आंदोलन हुआ। परीक्षा में पूछा जाता है कि हुइन फूसो या हुआ हुआ आंदोलन कैसा एक आंदोलन है, तो आपका जवाब देना है क्रांतिकारी धार्मिक आंदोलन है। आप इसके बारे में थोड़ा समझ लीजिए कि हुइन फूसो था कैसा। हुइन फूसो बहुत अच्छा आदमी था, एक समाज सुधारक था, वो शराबखोरी का विरोध करता था, गरीब को मदद करता था, जुआ का विरोध करता था, जादू टोना पर विश्वास करता था, अलौकिक शक्ति थी ऐसा कहा जाता है। इसके बहुत समर्थक होते जा रहे थे, अतः फ्रांसीसियों ने इसे पागल घोषित है ना करके जेल में बंद करने की बात रखी और घोषित करके उसने जेल में बंद उसको कर दिया। लेकिन अनुयायियों के देखने के बाद लगा उसको कि नहीं भाई अनुयायी इसका बहुत ज़्यादा है, इसलिए उसने डॉक्टर भेज करके उसे पागल घोषित किया, लेकिन डॉक्टर भी उसके प्रभाव में आकर उसका अनुयायी बन गया। अंत में फ्रांसीसियों ने इसे हुइन हुइन फूसो को वियतनाम से निर्वासित करके लाओस भेज दिया और इस तरह से हुआ हुआ आंदोलन जो था वो समाप्त हो गया। हुआ हुआ आंदोलन में मतलब कि प्रमुख व्यक्ति का नाम आता है हुइन फूसो। इसने मतलब कि राष्ट्रवाद की भावना बढ़ाने के काम की थी और इसको बहुत अनुयायी लोग था, लेकिन इसको अंत में इस तरह से खात्मा हो गया और हुआ हुआ आंदोलन यहाँ पर समाप्त हो जाता है। इसके बाद दो प्रमुख नेता का उल्लेख है, फान बोई चाऊ, एक है फान चू तिन। राजा की सहायता से फान बोई चाऊ का जो था वो उसका कहना था कि राजा की सहायता से हम आज़ाद कर सकते हैं किसको, वियतनाम को, हिंद चीन को। और यह लुसांग किसाऊ से मिल करके प्रभावित हुआ और उसके प्रभाव में आकर उन्नीस सौ इकतालीस में the loss of history of Vietnam पुस्तक लिखा था। लेकिन फान चू तीन जो था वो लोकतंत्र और गणतंत्र का समर्थक था। वो कहता था कि नहीं, कोई भी नहीं रहेगा, न राजा रहेगा न फ्रांसीसी शासन रहेगा, हमको किसी राजा की भी जरूरत नहीं है, उसका भी मदद हम नहीं, नहीं, नहीं लेना है और हमको क्या होना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए। एक प्रमुख नेता के बारे में हम पढ़ेंगे हो ची मिन, है ना, जो इसी के प्रयास से 1945 में वियतनाम आज़ाद हुआ था। इसके बारे में हम आगे अभी पढ़ने वाले हैं। पूर्व की ओर चलो आंदोलन एक आंदोलन और है जो वियतनामी क्रांतिकारी फ्रांसीसियों पर हमला करने के बाद चीन और जापान जो पूर्व में है उसके ओर भाग जाते थे, है ना, इसीलिए इसको पूर्व की चलो आंदोलन कहा जाता है। जैसे कि जो क्रांतिकारी थे वो फ्रांसीसियों को कहीं पकड़ते थे तो वहाँ क्या करते थे, हमला कर देते थे, मार देते थे और उसको से बचने के लिए वो कहाँ चले जाते थे, क्योंकि वियतनाम के और हिंद चीन के पूर्व में जापान पड़ता है, चीन पड़ता है, वहाँ वो भाग जाते थे, इसीलिए उसको पूर्व की चलो आंदोलन कहा जाता है। वहाँ कुछ क्रांतिकारियों ने जापान में रेस्टोरेशन सोसाइटी बनाया था टोक्यो में, और एक चीन में बनाया था वियतनाम मुक्ति एसोसिएशन, जो मंचू राजवंश की शासन से मुक्ति चाहता था। आगे के टॉपिक में हम पढ़ेंगे हिंद चीन में राष्ट्रवाद का विकास कैसे हुआ, हो ची मिन्ह के बारे में भी हम पढ़ेंगे। धन्यवाद।